यदि दोस्तों आप भी एक यूट्यूबर हो तो आपको ये video ज़रूर देखना चाहिए, क्योंकि दोस्तों आज की इस video में हम आपको बताने वाले हैं कि यूट्यूब किन किन वजह से आपके YouTube channel को monetization Rejected कर देता है। दोस्तों अगर आप भी यह गलती कर रहे हो तो आपको यह video ज़रूर देखनी चाहिए। उस चैनल दोस्तों आज हम उस चैनल की बात कर रहे हैं जिस पर 11,000 तो सब्सक्राइबर हैं और दोस्तों 38,000 घंटे का वॉच टाइम है और फिर भी दोस्तों इनका चैनल मोनेटाइज नहीं हुआ। दोस्तों monetization Rejected कर दिया यूट्यूब ने। क्यों नहीं किया दोस्तों इनका चैनल मोनेटाइज, आइए जानते हैं पूरी डिटेल में। दोस्तों video में बने रहना।
देखिए फ्रेंड्स, ये है वो चैनल जो कि 11,000 सब्सक्राइबर और 38,148 पब्लिक वॉच आवर होने के बाद भी इनका चैनल दोस्तों मोनेटाइज नहीं हुआ। दोस्तों क्या कारण था, क्या कारण थे कि इनका चैनल मोनेटाइज नहीं हुआ, जानते हैं दोस्तों। उससे पहले ये जान लेते हैं कि इन्होंने गलती क्या करी कि जिस वजह से इनके चैनल का monetization Rejected कर दिया। दोस्तों ये जो अपने चैनल पर video डाला करते थे तो सॉन्ग्स से रिलेटेड इनके चैनल पर video डली हुई थी। दोस्तों ये किसी भी सॉन्ग्स को यूट्यूब से डाउनलोड करके उसे अपने चैनल पर अपलोड किया करते थे। दोस्तों ये ना तो इन्होंने अपने चैनल पर कोई वॉइस ओवर किया था, ना ही कोई फेस स्कैम video पड़ी हुई थी। दोस्तों बस अपने चैनल पर video डाउनलोड किया यूट्यूब से और यूट्यूब पर ही अपलोड कर दिया। तो दोस्तों आपको ये गलती बिल्कुल नहीं करनी है। दोस्तों आपका चैनल भी monetization Rejected हो सकता है। दोस्तों आप बिल्कुल ना करें ये गलती। अब दोस्तों जान लेते हैं इन्हें क्या, जब इन्होंने अप्लाई किया तो दोस्तों इन्हें यूट्यूब की तरफ से यूट्यूब टीम ने क्या मेल भेजा। दोस्तों इसमें आया रीयूज़ कंटेंट। दोस्तों यूट्यूब टीम की तरफ से इन्हें जो नोटिफिकेशन प्राप्त हुआ दोस्तों उसमें साफ-साफ लिखा हुआ आया कि your channel was not accepted for monetization, after review your application we found that your channel does not follow YouTube monetization policy. दोस्तों जब इन्होंने रिव्यू के लिए अपना चैनल भेजा तो उसके बाद 24 आवर्स के बाद इनके पास जो मेल आया उसमें लिखा हुआ आया कि आपका जो चैनल है वो YouTube monetization पॉलिसी के खिलाफ़ है। मतलब दोस्तों इन्होंने कुछ ऐसा कंटेंट यूज़ किया कि जो YouTube monetization पॉलिसी के ख़िलाफ़ था। दोस्तों इन्होंने गलती क्या थी ये देखिए दोस्तों, our reviewer found that your channel contain the following this reuse content. मतलब दोस्तों इन्होंने अपने चैनल पर रीयूज़ कंटेंट का यूज़ किया था, मतलब किसी और का video अपने चैनल पर अपलोड किया करते थे, जिस वजह से इनका चैनल monetization Rejected कर दिया गया। दोस्तों आपको ये गलती बिल्कुल नहीं करनी है। दोस्तों आपका चैनल भी मोनेटाइज नहीं होगा अगर आप यह गलती कर रहे हो तो। तो दोस्तों और देखते हैं इनको क्या आया था। दोस्तों इनके पास नीचे और अपील करने का एक ऑप्शन और आया था। दोस्तों यदि इन्होंने एक मेल में ही ये ऑप्शन डाला था कि आप अपने चैनल पर अपील भी कर सकते हो यदि आपसे कोई गलती हुई है तो। तो दोस्तों इन, इनमें अपील करने के लिए एक वीडियो बनाकर आपको अपील कर देना है, जो कि आपके चैनल पर जो कि चौदह दिन के अंदर ही आपको करना है। दूसरा ऑप्शन है दोस्तों edit your channel and reapply. दोस्तों अपने चैनल को एडिट कर सकते हो, मतलब आपने जो मिस्टेक्स किए उन्हें आप चेंज कर सकते हो वीडियो अपनी एडिट करके, उसके बाद आप दोबारा से रीअप्लाई कर सकते हो अपने चैनल को मोनेटाइज के लिए। दोस्तों आप रीअप्लाई भी कर सकते हो, आपका चैनल चांस है कि आपका चैनल वापस से मोनेटाइज हो जाए। दोस्तों ये है दूसरा चैनल दोस्तों जिसका नाम है मोबाइल मसाला। दोस्तों ये चैनल जो अंशु मौर्य सर का है, सर के भाई का है। दोस्तों इस चैनल का monetization भी डिसेबल कर दिया है, यानी कि जब इन्होंने अपने चैनल का monetization के लिए भेजा, अप्लाई किया, तो दोस्तों इनके चैनल का जो monetization है वो भी डिसेबल कर दिया, यानी रिजेक्ट कर दिया। दोस्तों किस कारण से किया इनके चैनल का monetization रिजेक्ट? देखिए दोस्तों मिसलीडिंग मेटा डेटा, यानी कि दोस्तों आप जो टैग और डिस्क्रिप्शन भरते हो, दोस्तों इन्होंने गलती क्या की थी दोस्तों, ये अपने चैनल का जब टैग और डिस्क्रिप्शन भरा करते थे दोस्तों ये वहाँ पर बहुत ज़्यादा वर्ड यूज़ किया करते थे। दोस्तों किसी मतलब वीडियो में कुछ और, और दोस्तों ये करते क्या थे कि किसी भी चैनल के मेटा डेटा यूज़ करते थे, जैसे बड़े-बड़े चैनल थे उनके नाम यूज़ किया करते थे दोस्तों, और बहुत ही ज़्यादा इन्होंने मेटा डेटा यूज़ किया, इस वजह से जिनके चैनल का monetization Reject कर दिया। दोस्तों इनके छः लाख सब्सक्राइबर हैं, लेकिन फिर भी इनका चैनल का monetization रिजेक्ट कर दिया। दोस्तों आपको ये गलती बिल्कुल नहीं करनी है। दोस्तों आपको अपने चैनल पर फालतू के किसी भी चैनल का नाम नहीं डालना है अपने डिस्क्रिप्शन और टैग में, ना ही किसी के टैग कॉपी करने हैं। दोस्तों आपको किसी का भी डेटा कॉपी कर कर अपने चैनल के डिस्क्रिप्शन और टाइटल में बिल्कुल नहीं भरना है। दोस्तों आपका चैनल monetization रिजेक्ट हो सकता है। बिल्कुल देखिए दोस्तों आपको दिखा रहे हैं हम ये चैनल पर, देखिए दोस्तों छः लाख सब्सक्राइबर हैं, लेकिन फिर भी इनका चैनल monetization रिजेक्ट कर दिया, क्योंकि ये दोस्तों monetization प्राइवेसी पॉलिसी के ख़िलाफ़ है, इस वजह से इनके चैनल का monetization डिसेबल कर दिया। दोस्तों आपको ये गलती बिल्कुल नहीं करनी है। दोस्तों ये इस चैनल पर वीडियो जो डाला करते थे वो रिंगटोन वीडियो डाला करते थे, रिंगटोन बना बना कर। दोस्तों उनमें इन्होंने इतना टैग और टाइटल कॉपी कर कर के भर भर के डाला था, जिस वजह से इनका चैनल मिसलीडिंग मेटा डेटा के कारण इनका चैनल मोनेटाइज रिजेक्ट कर दिया। दोस्तों और आपको ये गलती बिल्कुल नहीं करनी है। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।